रावन के नाम का अर्थ जानते हो एक ऐसी तहाड जिसे सुनकर पूरा ब्रह्मान्द काप उठे लेकिन ये तहाड कभी एक पुकार कुआ करती थी महाग्यानी ब्रह्मन विश्वा का बेटा था रावण वेद पुराण संस्कृत श्लोक में पंडित चाहता तो विश्व का सबसे बड़ा संद महात्मा बन सकता पर रावण के ग्यान की प्यास से कहीं अधिक उसकी महत्वकांशा की तलब थी इसलिए उसके महिनों के जाब बरसों की तपस्या और सदियों के बलिदान का लालची लक्ष केवल एक था दुनिया पर राज रावण की अचूट भक्ती से प्रसन्न होकर देवताओं ने उसे कई वर्तान दिये शस्त्र, कवच, महाबल पर रावण की मांग थी अमर्ता जो ब्रह्मदेव ने उसे ना देकर उसके बदले दिया एक और वर्ता कि उसकी मृत्यू किसी भी दिव्य प्राणी के हाथों नहीं हो सकती और फिर रावण ने देवताओं के दिये इन महाबर्दानों का उन्हीं के विरुद्ध प्रयों किया अब उसे रोखने वाला कोई नहीं गरिमा और गौरव का प्रतीक रावण शक्ती और सत्ता का ऐसा लोभी बना कि उसने अपने भाई तक को भी नहीं चोड़ा छल से उससे लंका का मुकुच्जीदा और उसे अपने सर पर बहत दिया